तो आप सभी की गाड़ियों पे जो fastag लगाया जाता है, जिसके जरिए आप टोल का जो पेमेंट है वो कर पाते हो, आप सभी को क्यू में इतना लगने की जरूरत नहीं होती, आपका काफी समय बचता है। KYC करने की लास्ट डेट पहले रखी गई थी, वो थी 31 जनवरी 2024, जो कि काफी कम समय था और बहुत सारे लोगों की अभी भी KYC नहीं हो रखी है। तो यहां पर आप देखोगे कि अभी जो KYC करने की जो डेट है वो बढ़ गई है। अभी ट्विटर पर इनकी तरफ से ट्वीट भी किया गया है, जहां पर आप देखोगे कि बताया गया है ये जो डेट है एक्सटेंड कर दी गई है 29 फरवरी 2024 तक, तो यानी कि आप सभी के पास में एक महीना पूरा समय मिल चुका है। अभी आप अपनी जो KYC है वो इजीली कर सकते हो। तो यहां पर ये जो KYC है क्यों कराया जा रहा है, तो उसके पीछे रीजन ये है, एक ही fastag को कई सारे लोग मल्टीपल व्हीकल पर यूज करते थे, तो इस तरीके की चीजें रोकने के लिए यहां पर ये जो fastag की KYC है वो की जा रही है। और भी कुछ पैरामीटर्स हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि यहां पर नितिन गडकरी की तरफ से इससे पहले कहा गया था कि जो हाईवे है उनको टोल बूथ से फ्री किया जाएगा, जिसमें कि टोल का जो कलेक्शन है वो सैटेलाइट के माध्यम से किया जा सकेगा। जैसे कि आपने देखा होगा कि कई सारी बाहर की जो कंट्रीज हैं वहां पर इस तरीके के जो टोल बूथ होते हैं वो नहीं होते हैं, जबकि आपके व्हीकल का जो टोल है अगर कलेक्ट करना होता तो सैटेलाइट के जरिए वो जो टोल कलेक्शन है हो जाता है। तो इसके लिए आप सभी का जो fastag है जिस भी बैंक की तरफ से इशू किया गया है, सबसे पहले तो अपना जो ब्राउजर है वो ओपन करना है। जैसे कि मेरा जो fastag है वो है HDFC का, तो यहां पर हम HDFC लिखेंगे और इसके बाद में जो fastag है लिखने के बाद में सर्च करेंगे तो यहां पर आप सभी के सामने जिस भी बैंक का आपका fastag होगा उसकी जो वेबसाइट है आ जाएगी। जैसे कि मेरे सामने ये आ चुका है, तो इसी लिंक पे हमें क्लिक करना है। अब जैसे हमने क्लिक किया है तो यहां पर आप देखोगे कि हमारे सामने fastag की जो KYC करने का जो बैनर है वो आ रहा है, जहां पर आप देखोगे कि वीडियो KYC के जरिए हम यहां पर अपनी जो KYC है वो कर सकते हैं। यहां पर अपडेट योर KYC नाउ इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे, देन आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जहां पर आप सभी से सबसे पहले मोबाइल नंबर जो भी आपके fastag से लिंक है वो यहां पर एंटर करना है, पैन नंबर यहां पर आपको फिल करना है। इसी के साथ में टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद में कंटिन्यू की टैब पे क्लिक कर देना है। देन आप सभी के सामने वीडियो KYC का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा, जहां पर जितनी भी परमिशन आपको अलाउ करने के लिए बोली जाती है, कैमरे की हो गई, माइक की, वो सारी परमिशन आपको अलाउ कर देना है। जिसके बाद में अपनी जो KYC है वो आप कर पाओगे। जब भी आप पोर्टल पर लॉगिन करोगे तो यहां पर आप सभी को देखने को मिल जाएगा कि आपके fastag की जो KYC है वो हो चुकी है या नहीं हुई है। तो यहां पर आपको बता देता हूं कि कैसे आपको लॉगिन करके चेक करना है। तो यहां पर लॉगिन रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देन यहां पर जो भी यूजर आईडी है या फिर आपको यूजर आईडी नहीं पता तो व्हीकल नंबर या मोबाइल नंबर फिल कर सकते हो यहां पर। तो चलिए हम अपना जो मोबाइल नंबर है जो भी गाड़ी से लिंक है fastag से वो हम यहाँ पर इंटर करेंगे। अभी हमारे fastag के अंदर जो भी करंट बैलेंस है वो हम यहाँ पर देख सकते हैं। इसी के साथ में प्रोफाइल के सेक्शन में अगर आप आओगे तो यहाँ पर आपको जो आइकन दिया गया प्रोफाइल का, इस टैब पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप सभी के सामने आपकी जो KYC डिटेल है वो शो हो जाएंगे। जैसे कि आप देखोगे कि यहाँ पर KYC का जो है स्टेटस के सेक्शन में फुल KYC यहाँ पर हो रखी है, इस तरीके से मेंशन किया जाता है। अब यहाँ पर अगर आप फुल KYC नहीं हो रखी है तो कैसा आपको दिखेगा, तो इसके लिए हमारा दूसरा गाड़ी का जो fastag है जो कि ICICI बैंक का है, जिसके अंदर हमने अभी फुल KYC नहीं की हुई है। आपका fastag ऐसे चल रहा बिना KYC के, तो यहां पर आप देखोगे KYC स्टेटस कुछ इस तरीके से मेंशन किया जाता है, जिसमें आप देखोगे कि मिनी KYC यहाँ पर मेंशन किया गया है, यानी कि मिनिमम KYC होकर के ये जो fastag वो इशू किया गया है, जिसके अंदर वॉलेट की जो लिमिट है दस हजार रुपए है। तो यहाँ पर जब भी आप KYC करोगे तो ये जो लिमिट है ये एक लाख रुपए हो जाती है। अब यहाँ पर अगर आपका जो fastag वो किसी अदर बैंक का इशू किया हुआ है या फिर आपका जो fastag नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से जारी किया गया है, तो वो जो fastag है उसकी KYC आप कैसे करोगे उसका भी तरीका आपको बता देता हूं। उसके लिए आप सभी को प्ले स्टोर पर आना है।
माई fastag ये प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगी, इसको आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन को आप फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो यहाँ पर कुछ परमिशन को आपको अलाउ करने के लिए बोला जाएगा, तो यहाँ पर वन बाय वन सारी ही परमिशन को आपको अलाउ करना होगा। इसके बाद में आप एप्लीकेशन के डैशबोर्ड पर आ जाते हो कि आपका जो fastag है वो किसके जरिए जारी किया गया है, क्योंकि fastag नेशनल हाईवे अथॉरिटी खुद से भी जारी करता है। इसके अलावा बहुत सारे बैंक्स जिनको अलाउ किया गया है वो भी यहाँ पर fastag को जारी करते हैं। तो अगर आपका जो fastag है वो अगर नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से जारी किया गया है तो यहाँ पर आप सभी को जो ऑप्शन दिया गया है एक्सेस योर fastag वॉलेट, इस सबसे ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आप रिडायरेक्ट हो जाते हो वेबसाइट पर, जहां पर आपको लॉगिन की टैब दी गई है, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, जहां पर आपको अपना जो मोबाइल नंबर है वो इंटर करना है। छोटा सा एक आइकन दिखाया गया है गेट ओटीपी का, इस ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे देन आप सभी के मोबाइल फ़ोन पर ओटीपी आ जाएगा, जिसको आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। देन आप इस पोर्टल पर लॉगिन कर पाओगे। तो यहाँ पर इस तरीके से नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से जो fastag इशू किया गया है उसको लॉगिन करके आप उसकी जो KYC है वो कर सकते हो। अब पूरा प्रोसेस कैसे करना है, क्योंकि कई सारी बैंकों में अलग अलग प्रोसेस रहता है, तो उसके लिए मैंने video के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा, जहां पर क्लिक करके आप प्रॉपर पूरा प्रोसेस देख सकते हो। अब यहाँ पर जैसे कि आपका जो fastag है वो किसी बैंक के जरिए जारी किया गया है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया गया है log on to bank portal, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो जैसे हमने क्लिक किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर कई सारे बैंक के जो नेम है हमें देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर आपका जो fastag है जिस भी बैंक के जरिए जारी किया गया है यहाँ पर उसके आइकन पे आप क्लिक करोगे तो जैसे कि हमने यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक के fastag पे क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारे सामने आईसीआईसीआई बैंक की जो वेबसाइट है आ चुकी है। यहाँ पर आपको क्या करना है, लॉगिन करने के लिए इंडिविजुअल लॉगिन का जो ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यूज़र नेम या फिर मोबाइल नंबर किस जरिए आप यहाँ पर लॉगिन करना चाहते हो, तो जैसे कि हम मोबाइल नंबर के जरिए करना चाहते हैं, यूज़र आईडी हमें पता नहीं है, तो इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। देन आप देखोगे कि यहाँ पर fastag से जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक है वो यहाँ पर मांगा जाता है, उसको फिल करना है। वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर जो आपको दिखाया गया है कैप्चा कोड, सेम वैसे ही आपको इंटर करना है और इसके बाद में आपको रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन आप पोर्टल के अंदर लॉगिन हो जाओगे और यहाँ पर fastag की KYC का जो ऑप्शन है आपको पोर्टल के अंदर देखने को मिल जाएगा। लेकिन जिन बैंकों में KYC ऑनलाइन प्रोसेस से नहीं हो सकती है उनके लिए आपको ब्रांच से कांटेक्ट करना होगा। आप अपनी नियरेस्ट जो भी बैंक है वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी नियरेस्ट जो भी fastag की KYC करने के लिए जो वेंडर्स होते हैं उनकी डिटेल अगर आप जानना चाहते हो तो एप्लीकेशन के अंदर आपको नियरेस्ट जो वेंडर है, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया सर्च बाय नियर पीओस, इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके घर के आसपास में जो भी fastag के विक्रेता हैं उनकी जो डिटेल्स हैं वो मिल जाएंगी। जहाँ पर भी जाकर के आप अपनी जो fastag की KYC है वो करा सकते हो। तो जैसे कुछ नया अपडेट आता है मैं video के माध्यम से आपको इन्फॉर्म करूंगा। बाकी आज का video आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताना। और हाँ, अब paytm को लेकर के आप सभी को एक अपडेट देना है, क्योंकि paytm का जो बैंकिंग लाइसेंस है वो अभी निरस्त हुआ है। अब यहाँ पर बैंकिंग लाइसेंस निरस्त होने की दशा में paytm bank कोई भी बैंकिंग की जो सर्विसेज हैं, पेमेंट रिसीव करना या फिर किसी को पैसे भेजना, वो जो सर्विसेज हैं प्रोवाइड नहीं कर पाएगा। तो ऐसे में अगर आपके paytm wallet के अंदर जो भी बैलेंस है उसको आप यूज़ कर सकते हो। उसके लिए 29 फरवरी गवर्नमेंट की तरफ से डेट दी गई है। बाकी paytm का अगर आपका fastag है तो उसको लेकर के paytm की तरफ से कहा गया कि fastag को आप आगे भी यूज़ कर पाओगे, लेकिन ये क्लियर नहीं किया गया है कि किस तरीके से fastag को आप यूज़ करोगे। हो सकता है कोई वॉलेट का कोई सिस्टम यहाँ पर पोर्टल के अंदर लाया जाएगा जहाँ से आप पेमेंट करके अपना जो fastag है वो यूज़ कर पाओगे। लेकिन बैंकिंग लाइसेंस खत्म होने की दशा में paytm में जो भी आपका पैसा बचा हुआ है उसको जरूर खर्च कर लो।
अब यहाँ पर fastag की जो KYC है, अगर आपको करने में कोई भी परेशानी आ रही है तो नेक्स्ट video में इसी पे लाने वाला हूं कि fastag की जो KYC है कैसे आप करोगे, उसका स्टेप बाय स्टेप पूरा सोल्यूशन मैं बताने वाला हूं, जिसमें कि मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए आप ये सारा काम कर पाओगे। तो चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना, और आप सभी के मन में कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव है, कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताना। और ये जो video है आप लोग अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर करना। हम मिलते हैं अपने एक नए video में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।